Welcome student, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं। तो हमारे इस सेशन का टॉपिक है एडप्टेशन। स्टूडेंट्स, अगर लास्ट सेशन को हम देखें या लास्ट लास्ट सेशन का एक रिव्यू लें तो हमने लास्ट सेशन में दो एनवायरनमेंट्स पढ़े थे जिसकी एडप्टेशन या दो स्पीशीज़ को हमने एज एन एग्जांपल लिया था, जहाँ पे हमने उनके एडप्टेशंस पढ़ी थी कि वो उस एनवायरनमेंट में रह सकें तो उनके लिए नेचर ने क्या क्या उनकी बॉडी के अंदर एडप्टेशंस रखी हैं, क्या क्या ऐसी खसूसियत रखी हैं कि वो उस एनवायरनमेंट में उनका सर्वाइवल पॉसिबल हो पाता है। तो आज इसी तरह से पिछले सेशन की तरह, जैसे पिछले सेशन में हमने जो है ना वो underground environment and Arctic environment, यानी जो आइसी जगह होती है जहाँ पे बर्फ़बारी ज़्यादा होती है, वहाँ पे पोलर बेयर और मोल की मिसाल ली थी। इस सेशन में हम दूसरे दो एनवायरनमेंट्स की मिसाल लेंगे, जिनमें से एक एक्वाटिक है यानी पानी, मरीन लाइफ, और दूसरा डेजर्ट है जहाँ पर हॉट एंड ड्राई एनवायरनमेंट होता है। तो हम इन दोनों एनवायरनमेंट्स को देखते हैं और इस एनवायरनमेंट में सर्वाइवल के लिए कौन सा ऑर्गेनिज्म या कोई एक ऑर्गेनिज्म की हम मिसाल लेंगे और उसके अंदर देखेंगे कि नेचर ने क्या क्या एडप्टेशंस दी हैं और उस एडप्टेशंस के बायस उसे क्या क्या फ़ायदा होता है, उसकी सर्वाइवल नीड्स कैसे पूरी होती है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के सेशन का फॉर्मली आगाज़ करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं एक्वाटिक की। एक्वाटिक एक्वाटिक एनवायरनमेंट वो एनवायरनमेंट है जहाँ पानी का जो एनवायरनमेंट होता है, जहाँ मछलियाँ रहती है, समंदरी एनवायरनमेंट, तालाब का एनवायरनमेंट, ये वो एनवायरनमेंट है जहाँ ऑर्गेनिजम्स को हर वक्त पानी के साथ डील करना पड़ता है, हर वक्त पानी के अंदर रहना पड़ता है, सांस लेना, रेस्पिरेशन का प्रोसेस, तमाम प्रोसीजर्स होते हैं, लेकिन पानी के अंदर, हवा के अंदर नहीं। जैसे हम इंसान हवा के अंदर ज़िंदा है, इस तरह वो पानी के अंदर ज़िंदा है। किस तरह से उनके सारे प्रोसीजर्स होते हैं देखते हैं। तो एक्वाटिक के अंदर हमने जो एग्जाम्पल ली है, जो एक मिसाल के तौर मिसाल तौर से हमने जो है ना वो ऑर्गेनिज्म को लिया है, वो है फ़िश। फ़िश को एज एन एग्जाम्पल लिया है हमने एक्वाटिक एनवायरनमेंट के अंदर। तो फ़िश एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसकी बॉडी स्ट्रीम लाइंड होती है। स्ट्रीम लाइंड का मतलब बहुत पतली दुबली से। अगर हम फ़िश को देखें स्टूडेंट्स गौर से, तो फ़िश कुछ ऐसी होती है, फ़िश कुछ इस तरह की होती है। ये जो बॉडी का स्ट्रक्चर है फ़िश का, ये स्ट्रीम लाइंड कहलाता है, जो इसको हेल्प करता है स्विम करने में। अगर आप स्विमर्स को देखें तो स्विमर्स भी स्विम करने के लिए अपनी बॉडी को स्ट्रीम लाइन कर देते हैं, स्ट्रेट कर देते हैं, ताकि वो स्विम कर सके। कुछ वो इस तरह से लहरों की तरह स्विम कर रहे होते हैं। स्विमिंग के अंदर स्ट्रीमलाइन बॉडी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सब मरीन्स को अगर हम देखें तो सब मरीन्स भी स्ट्रीमलाइंड होती हैं ताकि वो पानी के अंदर ट्रैवल कर सके और वाटर रेजिस्टेंस से बच सके।
दूसरा हैव फिन्स, तैरने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। जैसे हमारे पास कदम है आगे बढ़ने के लिए, अगर मुझे आगे जाना है, पीछे जाना है, दाएं जाना है, तो मेरे पास मेरे पैर हैं या हम इंसानों के पास पैर मौजूद हैं, लेकिन फ़िश जो होती है वो पानी के अंदर तैर रही है, तो पानी में तैरने के लिए उसके पास पैर नहीं है, फिन्स हैं, जिससे वो या तो आगे स्विम करती है या तो पीछे की तरफ अगर उसे जाना है, टर्न करना है, तो अपने फिन्स की मदद से वो फॉरवर्ड मूव कर रही होती है। नेक्स्ट है have a tail. To decide direction in which direction an organism wants to move, तो उसके लिए टेल की ज़रूरत होती है। फिश किस डायरेक्शन में मूव करती है या किस डायरेक्शन में जाना चाहती है, उसके लिए उसे टेल की ज़रूरत होती है। अपनी डायरेक्शन वो टेल के ज़रिए चेंज कर रही होती है। जैसे गाड़ी में स्टीयरिंग व्हील होता है डायरेक्शन चेंज करने के लिए, इसी तरह से फिश के पास टेल मौजूद होती है अपनी डायरेक्शन चेंज करने के लिए। ओवरलैपिंग स्केल्स, अब इन स्केल्स देखो, स्केल्स इसको कहते हैं स्टूडेंट्स, जो फिश के अंदर अगर आपको नज़र आ रहे हैं तो ओवरलैपिंग स्केल्स। अब इन स्केल्स का क्या काम होता है? चूंकि फिश अपनी पूरी ज़िंदगी पानी के अंदर गुजार रही है, पानी के अंदर ही पैदा हो रही है, तो उसकी बॉडी में, उसका बॉडी का पानी से कांटेक्ट बहुत ज़्यादा है। अगर हम देखें अपना हाथ कुछ देर तक पानी के अंदर रख दें तो जो हमारी उंगलियां हैं इस पर आप देखना अक्सर सफ़ेद होकर ये थोड़ी सी फूल जाती हैं, क्योंकि ये काफ़ी देर तक पानी में पड़ी रहती हैं या काफ़ी देर तक हमारी स्किन का पानी से कॉन्टैक्ट रहता है। तो फिश का तो पानी से ही कॉन्टैक्ट है, तो अब इसकी बॉडी को वाटर प्रूफ कैसे बनाया जाए, पानी को अंदर जाने से रोका कैसे जाए? तो ये ओवरलैपिंग स्केल्स होते हैं। अक्सर कभी अगर आपने मछली को कटते हुए देखा हो तो वो जब स्केल्स उतर रहे होते हैं तो बड़ा जो है ना, वो जो ऊपर से छिलका उतार रहे होते हैं तो वो स्केल्स ही होते हैं बेसिकली। तो वो जो ओवरलैपिंग स्केल्स होते हैं वो इसे वाटर प्रूफ बना रहे होते हैं कि पानी अंदर ना जाए, एक दूसरे के ऊपर स्केल्स होते हैं ताकि पानी जो है वो बॉडी के अंदर हस्ब ज़रूरत जाए बेशक, लेकिन जो है वो बॉडी को ख़राब ना कर दे, बॉडी को वाटर प्रूफ बनाए ताकि वो वहाँ पे उसका सर्वाइवल पॉसिबल हो पाए, क्योंकि वो वहीं पैदा हो रही है और वहीं उस, उसको रहना है अपनी पूरी life. A gas filled swim bladder, अब ये क्या चीज़ है? तो स्टूडेंट्स अगर आपने देखा हो कभी स्विमिंग करते हुए, कभी स्विमिंग पूल में आप गए हो, तो जो एक बॉल होगी, जो एयर फिल्ड बॉल्स होती हैं इसके अंदर हवा भरी हुई होती है, वो कभी भी आप जितनी भी कोशिश कर लें वो पानी में डूबती नहीं है, वो हमेशा फ्लोट करती रहती हैं। आपने ये बात, अगर आप काफ़ी जोर लगा भी लें उसको अंदर डाल, पानी के अंदर वो चली जाए, लेकिन वो नहीं जाती है, वो ऊपर ही फ्लोट करती रहती है पानी के। अब वो पानी के ऊपर ही फ्लोट क्यों करती है? क्योंकि उसके अंदर एयर फिल्ड होती है। ये एक फिज़िक्स का फिज़िक्स का प्रिंसिपल है, क्यों? तो वो डेंसिटी कम हो जाती है तो उसकी वजह से वो जो है ना वो फ्लोट कर पाती है। सेम यही प्रिंसिपल फ़िश के अंदर भी फॉलो हो रहा होता है। फ़िश की बॉडी के अंदर एक एयर फिल्ड ब्लैडर होता है जो फ़िश को फ्लोट करने के काबिल बनाता है। फ़िश इसी वजह से फ्लोट कर पाती है कि अक्सर आपने देखा होगा मछलियाँ जो है ना वो तैर नहीं भी रही होती हैं, फिर भी वो एक जगह पे फ्लोट कर रही होती है, वो नीचे की तरफ नहीं गिर जाती हैं। तो उसकी वजह ही यही होती है कि वो एक एक गैस फिल्ड ब्लैडर होता है उनकी बॉडी के अंदर जो उन्हें फ्लोट करने में हेल्प कर रहा होता है। ये तमाम एडेप्टेशंस हेल्प कर रही होती हैं एक फ़िश को। ये तो हमने फ़िश की मिसाल, इस तरह से बहुत सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स मौजूद हैं किसके अंदर, एक्वेटिक एनवायरनमेंट के अंदर, और उन सब की अलग अलग एडेप्टेशंस हैं। तो अलग अलग अगर आप चाहते हैं कि आप उन सब के बारे में पढ़ें तो आप उसको नेट पर सर्च कर सकते हैं। हमने इस सेशन के अंदर एक के बारे में बात करी है तो ये वो फ़िश है। नेक्स्ट जो एनवायरनमेंट हमारे पास मौजूद है वो है डेजर्ट। डेजर्ट एक हॉट एंड ड्राई एनवायरनमेंट होता है, बहुत बहुत ही ज़्यादा ड्राई, बहुत ही ज़्यादा गर्म। अच्छा, दिन में जितना गर्म होता है रात को उतना ही ठंडा होता है। तो एक एक्सट्रीम लेवल का एनवायरनमेंट होने की वजह से वहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म का सर्वाइवल बहुत मुश्किल हो जाता है या लिमिटेड नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म। अक्सर आपने अगर कभी आपका डेजर्ट वाले इलाके में जाना हुआ और डेजर्ट के अंदर, या कभी आपने किसी फिल्म में देखा हो, किसी मूवी में देखा हो, तो देखना बहुत मिनिमल नंबर ऑफ स्पीशीज़ आपको नज़र आएंगे। कैमल नज़र आ जाएगा, हार्डली एक प्लांट नज़र आ जाएगा जिसको हम खजूर का दरख्त कहते हैं, वो नज़र आ जाएगा, डेट पाम या कैक्टस नज़र आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स, इस सेशन के अंदर जो हमने एज एग्जांपल लिया है डेजर्ट के अंदर, वो लिया है कैक्टस। कैक्टस एक ऐसा प्लांट है या एक एक ऐसा जो है लिविंग ऑर्गेनिज्म है जो डेजर्ट में डेजर्ट में पाया जाता है। अच्छा, अब डेजर्ट में चूंकि पानी बहुत ज़्यादा कम है, एक तो उसका एरिया बहुत ड्राई है, बहुत हॉट है और पानी है कम, ना होने के बराबर, बहुत दूर दूर तक ट्रैवल करना पड़ता है पानी के लिए। तो पानी कम होने की वजह से प्लांट को तो पानी चाहिए। हम बचपन से देखते आते हैं या हमें पता है, हमने पिछले सेशंस में पढ़ा है, पिछली क्लासेस में पढ़ा है कि water is the basic need for the plant growth. Plant की ग्रोथ के लिए वाटर एक बेसिक नीड है। तो फिर ये डेजर्ट के अंदर किस तरह पानी आता है? तो होता क्या है कि पानी प्लांट तक पहुंच पाए, कैक्टस तक पहुंच पाए, तो कैक्टस की जो रूट्स होती है वो बहुत एलोंगेटेड होती है, बहुत नीचे तक, डेप्थ के अंदर बहुत नीचे तक होती है। नॉर्मल प्लांट्स की इतनी नीचे तक नहीं होती क्योंकि वहाँ पानी इजीली मिल जाता है, लेकिन कैक्टस क्योंकि डेजर्ट के अंदर सर्वाइव कर रहा होता है तो उसे लॉन्ग रूट्स दरकार होते हैं, लॉन्ग रूट्स चाहिए होते हैं ताकि वो पानी तक पहुंच सके और पानी जो है हासिल करके ग्रोथ कर सके। तो लॉन्ग स्प्रेड रूट्स, लंबी और स्प्रेड हुई भी ताकि पानी जिस भी जगह पर है, थोड़ा सा भी है तो वो कैक्टस तक पहुंच जाए। Spines to reduce water loss. Students, plants के अंदर एक प्रोसीजर होता है जिसे हम कहते हैं transpiration. Transpiration is the process in which excess water came out from the body, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म की बॉडी से एक्सेस वाटर बाहर निकल जाता है। एक्सेस वाटर बाहर निकलने की वजह से क्या होता है कि प्लांट के अंदर वाटर लेवल कम हो जाता है या अप टू the mark हो जाता है, फिर उसे दोबारा वाटर की ज़रूरत पड़ती है। अब डेजर्ट के अंदर तो वाटर की वैसी कमी है, एक्सेस वाटर कैसे आएगा, और ट्रांसपायरेशन का प्रोसेस तो है, तो ट्रांसपायरेशन के प्रोसेस को रोकने के लिए या एक्सेस वाटर लॉस ना हो तो उसके लिए स्पाइन्स हैं ताकि वाटर लॉस ना हो, रिड्यूस हो जाए, कम से कम हो जाए, हो लेकिन इतना ना हो कि प्लांट को बाद में परेशानी हो। दूसरा वैक्सी लेयर, कैक्टस के ऊपर है ना एक वैक्सी लेयर होती है जो वाटर अगेन वाटर लॉस से बचाने के लिए, क्योंकि डेजर्ट है, एनवायरनमेंट बहुत हॉट है, बहुत ड्राई है, वाटर बहुत कम है, पानी बहुत कम तादाद में है, मुख-, एक महदूद तादाद में, कम तादाद में तो खैर नहीं, एक महदूद तादाद के अंदर है, तो इसी वजह से एक वैक्सी जो लेयर है वो उसे हेल्प करती है। If flowers after rain produce seed quickly before the next spell, क्योंकि वहाँ बारिशें बहुत कम जो है हमें देखने को मिलती हैं डेजर्ट के अंदर, तो होता है क्या है कि जैसे बारिश होती है तो फ्लावर्स जो है वो इमीडिएट सीड प्रोडक्शन में लग जाते हैं, क्योंकि बारिश को का अरसा बड़ा कम होता है, मानसून का अरसा बड़ा कम होता है डेजर्ट के अंदर, तो इसी वजह से इमीडिएट सीड प्रोडक्शन हो रही होती है ताकि नेक्स्ट स्पेल आने तक हम सीड्स हों और वो दूसरा प्लांट ग्रो हो सके। तो स्टूडेंट्स, ये कैक्टस की जो है वो एडप्टेशंस थी जो उसे हेल्प कर रही थी। किस चीज़ में हेल्प कर रही थी? ग्रोथ करने में, सर्वाइवल के अंदर हेल्प कर रही थी। तो स्टूडेंट्स, इस सेशन का एक क्विक रिव्यू देख लेते हैं, देख लेते हैं सेशन के अंदर हमने क्या-क्या पढ़ा, किस मौजू पे बात करी हमने। तो स्टूडेंट्स, इस सेशन के अंदर हमने एडप्टेशन के बारे में पढ़ा। एडप्टेशन मैं बता चुका था पहले क्या होता है, किस तरह से होता है, लेकिन आज जो हमने दो एनवायरनमेंट लिए वो लिए एक्वाटिक एंड डेजर्ट। एक्वाटिक के अंदर हमने फिश की एग्जाम्पल ली और डेजर्ट के अंदर हमने कैक्टस की एग्जाम्पल ली। हमने देखा कि क्या-क्या खसूसियत या क्या-क्या एडप्टेशंस फिश के अंदर मौजूद है to survive in the respective environment, और क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक या एडप्टेशंस कैक्टस के अंदर मौजूद है to survive in its specific या रिस्पेक्टिव एनवायरनमेंट। तो इसी के साथ स्टूडेंट इस सेशन का इख्तिताम करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के सेशन में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।